Hello and welcome friends, today I am going to teach you about Open Office Calc. और Open Office Calc में आज हम क्या सीखने जा रहे हैं आइए आपको बताता हूं। देखिए Open Office Calc में आज हम बात करेंगे ड्रॉप डाउन लिस्ट बनाने के बारे में। तो यहां पर देख सकते हैं नेम ऑफ स्टूडेंट मैंने लिख रखा है और हमें ये रेंज जो मैं रेंज सेलेक्ट कर रहा हूं इस रेंज में बनानी है ड्रॉप डाउन लिस्ट। तो how can we create a drop down list in this range? So first of all हमें कहां जाना है, डेटा टैब पे जाना है। जैसा कि आप जानते हैं कि एक्सेल, लिब्रा कैल्क या गूगल शीट में जब भी हम काम करते हैं तो डेटा टैब में ही जाकर के ड्रॉप डाउन बनाते हैं। तो यहां पर भी आपको जाना है डेटा टैब में और यहां पर आपको मिल जाता है वैलिडिटी ऑप्शन। तो यहां पर आप आसानी के साथ ड्रॉप डाउन बना सकते हैं। तो वैलिडिटी पे क्लिक कर देते हैं और अब यहां पर देख सकते हैं यहां पे आया हुआ है ऑल वैल्यू, तो आपको यहां पे कर देना है लिस्ट, ठीक है। तो बस आप यहां पे कर दीजिए लिस्ट और यहां पर आप टाइप करते जाइए वो नाम जो नाम आप यहां पर देना चाहते हैं। लाइक यहां पे राम कर दिया, फिर यहां पे श्याम करता हूं, ठीक है, फिर यहां पे एंटर करता हूं, यहां पे एक और नाम लिख देता हूं मनोज, फिर यहां लिखता हूं राजू, संजू। तो आपकी बात समझ में आ रही होगी आपके। और यहां पर इसको ओके कर देना है। जैसे ही ओके करेंगे तो आपको यहां नजर आएगी एक ड्रॉप डाउन लिस्ट। तो बस आपको क्या करना है, इसी ड्रॉप डाउन लिस्ट पे क्लिक करना है और आपको सारे नाम डिस्प्ले हो जाएंगे। तो यहां पर क्लिक कीजिए, ये राम आ गया, ठीक है। इसी तरीके से यहां पर भी वो नाम आपको डिस्प्ले होंगे और, और आप यहां से चूज कर सकते हैं बहुत ही आसानी के साथ, ठीक है। तो इस तरीके से आप चूज करके और इन नामों को ले सकते हैं। होगी कि ये ड्रॉप डाउन कैसे बनाना है, ओके। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती हो तो आपसे शेयर कर सकते हैं। Thank you for watching this video.